नमस्कार। Bihar Pe Charcha abhishek tiwary जी के साथ। और अभिषेक जी का ये कहना है कि वो Bihar Pe Charcha मेरे साथ ही करते हैं, अपने चैनल पर वो बिहार की चर्चा नहीं करते हैं। तो मैं इसलिए उनसे निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को अपने चैनल पर भी डाला कीजिए, जिससे कि बिहार की चर्चा आपके चैनल पर भी चली जाए, तो लोगों को मोहताज ना रहना पड़े कि वो सिर्फ मेरे चैनल पर ही निर्भर रहें। तो भाई बहुत सारी खबरें हैं अभिषेक जी आपके बिहार को लेकर, और इंडी अलायंस की खबर हुई है कि साहब गठबंधन पे उसमें शेयरिंग को लेकर, सीट शेयरिंग को चर्चा हुई है, और ग्रुप ट्वेंटी में मीटिंग में नीतीश जी और मोदी जी की कुछ समय के लिए मुलाकात भी हुई, ये भी खबरें हैं, चली रही हैं सोशल मीडिया पर।
जी।
Amit Shah आने वाले हैं आपके यहाँ, चिराग पासवान की एक्टिविटीज बहुत चीज हुई हैं।
जी। जी, सोलह।
लेकिन कल रात आपके यहाँ क्या हुआ? आप जो बालू माफियाओं की बहुत सारी वीडियो आपने हमें दिखाई थी, ये कल क्या घटना हुई? सुना है कोई एमएलसी एमएलसी गिरफ्तार हो गया नीतीश जी का।
आ, ये मेरे गृह जिले की घटना है, आरा की।
हम्म।
आरा से आ, बहुत बड़े धनाढ्य का नाम है। अच्छा, इनकी राइस जो है वो आप पैरेलली देखिए, अंबानी से कम नहीं। एक छोटी सी जलेबी की दुकान हुआ करती थी और वहां से
शुरू शुरू से बताइए, नाम वाम सब खुल के बताइए, सेठ जी का नाम बताइए खुल के।
मैं बता रहा हूं, मैं, मैं बता रहा हूं,
हम्म।
बता रहा हूं, उनका नाम है राधा चरण सेठ। लेकिन बालू माफिया से इतर भी कुछ एक कहानी है।
और ये सेठ, सेठ, सेठ नाम भी जो है ना, इनकी जो, इनकी जो धनाढ्य वो है उसकी वजह से मिला, ये कोई सरनेम नहीं है इनका जहां तक मुझे पता है।
पहले नहीं, मैं, मैं अभी कंप्लीट कर ही रहा था कि राधा चरण सेठ एक जलेबी की दुकान से जब यहां तक पहुंचे राजनीति में, और राजनीति में ही क्या, जिस प्रकार से आरा में एक ऐसा नाम है जिसे एक बच्चा भी जानता है, और वो क्यों जानता है?
हम्म।
क्योंकि इनकी राइज की स्टोरी जो है वो बड़ी रोचक है। इसलिए मैंने कहा कि एक जलेबी की दुकान से आरा की तमाम बड़ी संपत्तियां जो हैं इनके पास हैं। राधा चरण सेठ ने अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले कहा था कि narendra modi से तो मैं बड़ा ही हूं, क्योंकि narendra modi के पास चाय की दुकान थी और मेरे पास जलेबी की दुकान थी, तो उससे कम तो नहीं हूं। और राधा चरण सेठ जदयू के एमएलसी हैं, या यूं कहें कि सबसे बड़े फंड राइजर में से एक हैं, तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी। अब आप, हमने एक महीने पहले भी एक चर्चा की थी, एक रेड जो बेगूसराय में पढ़ रहा था, वो ललन सिंह के करीबी थे और वो भी बहुत बड़े फाइनेंसर माने जाते हैं। उसके बाद अब ये। सो, आप अब देख सकते हैं Modi अटैक कहाँ कर रहे हैं कि आपके पास जो फंड का क्रंच करूँगा ना, और मैं मानता हूँ ईडी के आगे राधा चरण सेठ दस मिनट नहीं टिक सकते। इसके बाद क्या होगा हर सर, इसका अंदाजा सिर्फ़ आपके दर्शक और हम लगा सकते हैं। दस मिनट से अधिक
नहीं, मैं अभिषेक जी मैं आपको फिर टोकूँगा, आप पहले इनकी सक्सेस स्टोरी के बारे में लोगों को बताइए कि उसने उन्होंने कैसे राइज किया, ये जलेबी से उन्होंने राजनीति की जलेबी कैसे पकाई।
मैं मैं हाँ मैं नहीं, मैं वहाँ आ रहा था ना, इसी वजह से मैंने कहा दस मिनट नहीं टिक सकते तो उसके बाद क्या होगा मैं अंदाजा लगाने के लिए बोलता हूँ।
हाँ।
सर बिना नाम लिए मैं एक चीज कहता हूँ, आरा में एक जगह है जिसका नाम है मसाढ़। आपके दर्शकों को जान के बहुत आश्चर्य होगा कि मसाढ़ जैसे एक छोटे से गाँव की कैपेबिलिटी यह है कि वो देश भर के गांजे की खपत को पूरी कर सकता है और टॉप नॉच क्वालिटी का गांजा।
हम्म।
वहाँ कितने सारे ट्रक घर के अंदर अंडरग्राउंड होते हैं, इसकी जानकारी इस देश के अच्छे अच्छे लोगों को नहीं है। और जलेबी की दुकान से ये सक्सेस असंभव है। या तो खनन में आ जाए, तो खनन के लिए तो आपको माफिया होना पड़ेगा, लेकिन आप माफिया तो हैं नहीं, तो दूसरा काम हो सकता है। और इसीलिए मैंने कहा कि दस मिनट से आगे ये टिक नहीं पाएँगे। और तब जो होगा, एक जो खुलासा होगा, मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि देश में कोई ऐसा आएगा क्या जो दिल्ली में बैठा हुआ इस चीज पे, क्योंकि पता है सर ये सूखा नशा देश के युवा को खोखला करता है। कुछ लोग की तिजोरियाँ भर जाती है, बहुत अमीर हो जाते हैं, लेकिन जो एलिगेशंस एक आम, मैं ये अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, एक आम आरा भोजपुर निवासी का मानना है, बड़े-बड़े नेक्सस के लोग, बड़े-बड़े लोग इस नेक्सस में शामिल हैं, उसमें से एक नाम इनका भी आरा की जनता लेती है कि इनके भी, वरना एक नंबर की कमाई से इतना पैसा कमा पाना संभव नहीं है, आरा की जनता ये कहती है। ये आम बोलचाल की भाषा में बहुत कॉमन है, तो मैं अपनी तरफ से कुछ ऐड नहीं कर रहा हूँ। लेकिन राधा चरण की सक्सेस जलेबी की दुकान से वहाँ तक जो है उसमें यही है। एक इंटरेस्टिंग और कहानी सुनाता हूँ सर। इनको नेता बनने का शौक उन्नीस सौ पंचानवे में ही चढ़ गया था, इनके पास ठीक ठाक पैसे आने लगे थे छियानवे में। एक आरजेडी के बाहुबली नेता के पास पहुँचते थे जो डायरेक्ट टिकट वितरण में काम करते थे। जब लोगों ने बताया इनका जान पहचान ये कौन है, तो ये हाउस अरेस्ट कर लिए गए और 25 लाख पहुँचाने के बाद वहाँ से पटना से वापस आ रहा है और इन्होंने कहा कि अब राजनीति यहाँ नहीं शुरू करेंगे। लेकिन ऐसा भी नहीं है, राजद के साथ इनके रिलेशनशिप बहुत अच्छे रहे। राधाचरण सेठ के जो ऊपर है रडार इसलिए पड़ी है क्योंकि जदयू को रिसेंटली बड़े बड़े इसमें फाइनेंस इन्होंने डायरेक्टली किया और इस वजह से ईडी की नजर थी इन पे। और आ, मेरा हमेशा से मानना है कि आरा जैसे जगह पे लोग जब पैसे बहुत ज्यादा कमा लेते हैं तो उनके पास हिसाब किताब नहीं रहता और ईडी जैसी आ, लोगों के नजर पड़ी अभी जो ईडी का रोल है तो इसका मतलब आपका जेल जाना तय। और ये बात मैंने कल सुबह में अपने लोगों से बातचीत के दौरान कह दी थी कि ये आज शाम तक अरेस्ट हो जाएंगे, लेकिन बैकबोन टूट जाएगा सर जेडीयू का, क्योंकि दो बैक टू बैक ऐसी चीजें हुई हैं कि इसके बाद जदयू के पास बहुत सीमित संसाधन रह जाएगा, ये फाइट ही नहीं कर पाएंगे प्रॉपर ढंग से लोकसभा इलेक्शन।
नहीं, अब हमें पहले तो फिर वही सेठ जी की जो हमें सक्सेस स्टोरी है वो हमें आप विस्तार से बताइए, थोड़ा ये बताइए ये राजनीति में कैसे आगे बढ़े, आ, मतलब क्या ये एमएलसी बने हैं, उससे पहले विधायक भी रहे, क्या रहे, क्या आरजेडी में भी रहे हैं, किस तरीके से, ये थोड़ा सा बताइए कि कैसे नीतीश के करीबी कैसे बने ये।
नहीं, आरजेडी वाला लिंक तो मैंने बताया ही कि उन्नीस सौ छियानवे की बात है, वह जहां पे गए हुए थे, लेकिन आ, बाहुबली नहीं रहे तो ये विधायक नहीं रहे सर। आरा में विधायक जी पद का जीतने के लिए आपको मैं बता दूं कि आरा के अमरेंद्र सिंह पिछले कई बार से विधायक होते हुए आए हैं और उनकी उम्र हो गई है अब 80 प्लस, तो अगली बार टिकट भी नहीं मिलेगा।
हम्म।
लेकिन वहां पे राधाचरण सेठ इसलिए भी नहीं विधायक बन सकते थे क्योंकि राजपूत डोमिनेंस वहां पे वोट में साफ साफ दिखता है। इसी वजह से इन्होंने दूसरा रास्ता चुना विधान पार्षद का कि चलो एमएलसी बन जाएंगे।
पैसा पैसा फेंको तमाशा देखो।
एमएलसी में भी जिस एग्जैक्टली एमएलसी के लिए आपको कुछ मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है, आपको पॉपुलर नेता होने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन एमएलसी होने के साथ से एक चीज होती है ना हर सर की राजनीतिक रूप से शील्ड प्राप्त हो जाता है।
हम्म।
आप जो कर रहे हैं उसको लेकर के पुलिस का, प्रशासन का, और खास करके अगर आप डायरेक्टली सत्ता से जुड़े हुए हैं, राजद में ये जा सकते थे, लेकिन राजद का सत्ता से डायरेक्ट रिलेशन नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप समझिए, वो वो BJP के साथ भी नीतीश जा सकते हैं, आरजेडी के साथ भी जा सकते हैं, तो वो शील्ड नहीं मिलता।
हम्म।
तो शील्ड के लिए आवश्यक था कि जदयू से विधान पार्षद का टिकट पाया जाए और बना जाए पैसे के दम पे। अब इसका खेल है कि एक एक मुखिया का वोट कैसे खरीदा जाता है, ये सब आप जानते हैं। इनके अगेंस्ट जो थे वो भी कद्दावर हैं और बाहुबली है हुल्लास पांडे, उनको इन्होंने हराया। और हुल्लास पांडे के बारे में कहा जाता है कि वो राजनीतिक रूप से जो है वो भी फाइनेंस करते हैं अलग अलग पार्टियों को।
तो क्या मतलब ये जो एमएलसी बने थे तो ये इलेक्टेड हुए थे, सेलेक्टेड नहीं थे ये, मतलब मनोनीत नहीं थे, चुनाव हुआ था।
उसमें हाँ तो ये बिहार में तो एमएलसी के इलेक्शन में जो आ, मुखिया वगैरह वोट करते हैं उसी से होता है ना।
नहीं, कई कई कैटेगरी के होते हैं एमएलसी, अलग अलग होते हैं,
प्रधान नहीं नहीं ये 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 प्रधान नहीं नहीं ये प्रधान वाले जो वोट करते हैं ना।
कुछ मनोनीत भी और कुछ डायरेक्ट भी हो जाते हैं, कुछ वैसे भी।
हाँ हाँ नहीं नहीं मनोनीत वाले नहीं है, ये मनोनीत वाले एमएलसी नहीं है।
अच्छा।
तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि ये बाहर बहुत आसान था इनके लिए कि पैसा फेंकना और एमएलसी बनना, ये कोई बहुत रॉकेट साइंस का गेम नहीं था।
हम्म।
लेकिन उसका कारण वही था जो मैंने मसाड़ वाला लिंक किया ना, वो कि मैं अभी भी कह रहा हूं कि इस पे एक अलग जांच होनी चाहिए। मैं बता रहा हूं कि सिर्फ मसाढ़ में अगर इसको सॉल्व कर लिया जाए, देश में भूकंप आ जाएगा सर।
हम्म।
किसी के अंदर सोच नहीं हो सकती कि इतना अधिक गांजा किसी स्टेट के जिले के एक गांव में मास लेवल पे प्रोड्यूस करने की क्षमता है, जो पूरे देश की सप्लाई को अकेले देख सकता है सर।
तो वहां मतलब बनाया जाता है या वहां से सप्लाई की जाती है वहां पे, क्या मतलब क्या है, क्या नेटवर्क क्या है उनका?
है सर, नहीं नहीं उगता है सर,
हम्म।
बनाया जाता है सर, मैन्युफैक्चरिंग हब है सर, और सप्लाई पूरे देश में होती है सर।
हम्म। तो ये जो अभी ये ईडी के लपेटे में आए हैं, ये ये इनके खिलाफ जो जांच वांच शुरू हुई है, कितना समय हो गया, कब से चल रही है इनके यहाँ ये? मतलब जब नीतीश NDA से अलग हुए उसके बाद हुई या उससे पहले से चल रही थी?
नहीं सर, नजर तो बहुत दिन से था, नजर बहुत दिन से था, लेकिन कार्रवाई एक्चुअली पिछले चार महीने से बिहार के, मैंने बहुत आप, आपके शो पे कहा था ये बात कि बहुत सारे नेताओं के ऊपर कार्रवाई की जबरदस्त तैयारी है मोदी सरकार की, और सबसे पहले उसका कोप भाजन दो स्टेट के लोग बनने वाले हैं, बंगाल और बिहार, और जिसकी शुरुआत है ये सर।
अच्छा। हम्म।
अभी तो बहुत कहानी बाकी है।
तो अब मतलब इन्हें एक तो ऑफिशियली वैसे तो कह दिया गया है कि अरेस्ट कर लिया गया है। सुना है कि ये बालू वालू के ठेके भी लेते थे, इस काम में भी लगे हुए थे।
हाँ, वो ऑब्वियसली आपको फ्रंट में कुछ तो दिखाना ही है, तो फ्रंट में बालू के ठेके, लेकिन आप आप सोचिए सर कि बालू माफिया होना एक बहुत असाधारण बात है सर, वो एक जलेबी का दुकानदार नहीं कर सकता, ये आप भी जानते हैं, इतना आपने राजनीति कवर किया। लेकिन हाँ, बालू आलू के ठेके मिलते थे, लेकिन उससे अकूत पैसा नहीं आ सकता। इनके धन की बिहार के वन ऑफ द रिचेस्ट आदमी है सर।
हाँ, तो उसमें जब जिसके खिलाफ पीएमएलए में केस लगा है तो वो तो ऐसे ही होगा कि वो ब्लैक को व्हाइट करने वाला ही काम है इसमें मेन। तो इसका मतलब आपकी बातों से मुझे, मैं इस निचोड़ पे पहुंचा हूं कि जो सेठ जी गिरफ्तार हुए हैं, इसका सबसे ज्यादा नुकसान नीतीश को होगा, और खासतौर से चुनाव से पहले उनकी गिरफ्तारी होना, ये एक तरीके से उनका जो क्या कहने चाहिए, उनका जो ATM बंद होने की कगार पे है, ये बात मानी जाए।
जी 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 जी।
बिल्कुल मान लीजिए मतलब ये बहुत बड़ा डेंट है लोकसभा चुनाव के पहले, एक सेटबैक है सर। आ, अंदर से जदयू बहुत परेशान होगी कि अब हमारा जो फाइनेंशियल क्रंच शुरू होने वाला है, क्योंकि दो दो हो गए, बेगूसराय वाले भी चले गए, तो आसान नहीं है सर, अब मुश्किल है थोड़ा।
ये ये एक बहुत बड़ी बात है। आपको याद होगा जब नोटबंदी हुई थी 2016 में, नवंबर में, तो 2017 का विधानसभा चुनाव नजदीक था, तीन चार महीने बचे हुए थे चुनाव के, और लोगों का कहना है कि उस मार से मायावती आज तक नहीं उठ पाई।
जी। जी।
कुछ लोगों का तो यही मानना है, पॉलिटिक्स में जो जानकार हैं, कि केवल मायावती को बर्बाद करने के लिए नोटबंदी लाई गई थी, कि यूपी को बिल्कुल सेफ कर दिया जाए, और मायावती जो है उसके पास हमेशा कैश रहता है, मायावती हर काम कैश में डील करती है। बंडल आया, फला विधायक ने दिया है, उस पर पेन से लिख के उसे डाल दिया अंदर तहखाने में, जहां भी तिजोरी में, ये बताते हैं लोग। इवन जब नोटबंदी हुई तो वो बंडल जिसने दिए थे उसी को वापस दिए गए कि भाई अब नए वाले नोटों में देना, ये पुराने ले जाओ अपने।
हाँ सही बात।
ये स्थिति थी और मायावती आज तक उससे उठ नहीं पाई है, ये भी एक हकीकत है। खैर चलिए इससे आगे बढ़ते, बहुत लंबी डिबेट का विषय है ये, ब्लैक मनी जो पॉलिटिक्स में आती है वो तो किसी और दिन उस पर चर्चा करेंगे।
उत्तर जी।
एक बात और भी सुनने में आ रही है कि आजकल बिहार में जो है ट्रांसफर पोस्टिंग बड़े पैमाने पे हो रही है, यहां से नहीं तो वहां से कमा लो।
बिल्कुल, ये ये एक ऐसा हमेशा किसी भी सरकार के पास एक अस्त्र है जिससे वो बड़े पैमाने पे पैसा कमाता है। खास करके वो जानते हैं कि कौन सा अफसर उन्हें अपनी मनपसंद जगह पे पोस्टिंग के लिए कितना पैसा दे सकता है। ये सरकार के हर एक मंत्री को और इनको पता होता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ ये है कि सर, सरकार दो लोगों की चल रही है, ट्रांसफर पोस्टिंग होगी तो सिर्फ नीतीश जी को तो हिस्सा मिलेगा नहीं, राजद को भी फाइनेंशियली सपोर्ट की उतनी ही आवश्यकता है। राजद बहुत दिनों से डायरेक्टली सत्ता में नहीं है सर, और ये स्थिति गंभीर इसलिए है क्योंकि दो दिन पहले सीबीआई को केंद्र सरकार से क्लीन चिट मिल गई थी कि जॉब फॉर लैंड स्कैम में जांच में आप तेजी लेके आई।
हम्म।
अब इसका मतलब यह है कि आसान नहीं है ट्रांजैक्शन, ईडी की और सीबीआई की जब निगाह हो तो फाइनेंशियली इधर उधर करना आसान नहीं होगा, बहुत टफ काम हो जाता है।
हम्म।
तो ट्रांसफर पोस्टिंग से, लेकिन ये पैसा तो दो रैलियों के बराबर भी जनरेट नहीं हो पाएगा। बिहार में तो आपको पता है कि रैलियां किस प्रकार से की जाती हैं, किस प्रकार से होती हैं, अनटिल अनलेस BJP या फिर दूसरी पार्टियों की ना हो, मैं राजद और जदयू के संदर्भ में बोल रहा हूं।
हम्म।
यहाँ पे बसें बसों में बुलाया जाता है, नाच होता है, गाना होता है, खाना पीना एकदम टॉप नॉच क्वालिटी का होता है, पैसों पैसे दिए जाते हैं लोगों को कि हाँ आ जाओ रैलियों में, कोई दिक्कत नहीं है, पैसे मिल जाएंगे। और एक एक एजेंट तक अच्छा खासा पैसा पहुंचता है। वो एजेंट कितना लोगों को देता है, कितना अपने पास रहता है, ये तो पूरा कैडर को पैसा कमाने का सीजन है और उस सीजन में भी अगर ताबड़तोड़ रैलियां नहीं हो पाई तो फिर आ, कैसे काम चलेगा सर?
आपने सही बात कही। सबसे बड़ी सबसे बुरी स्थिति तो इस समय लालू की पार्टी की ही है, कोई सांसद नहीं है और अभी तो आए हैं एक साल से सत्ता में, उससे पहले तो सत्ता में भी विपक्ष की भूमिका में थे।
एग्जैक्टली
विपक्ष में रहते हुए वैसे ही आपको फंड्स वगैरह की कमी रहती है, सरकार में रह के तो हो जाता है। लेकिन ये जो ट्रांसफर पोस्टिंग के बारे में मैं काफी देख रहा था कि इसमें आईपीएस अफसरों के काफी बड़ी संख्या में तबादले हुए हैं। तो अब ये थोड़ा सा चर, चर्चा बढ़ाते हैं, अब आगे चुनाव की तरफ चलते हैं। चिराग पासवान के बारे में हम हर बार शो में चर्चा करते ही हैं। चिराग पासवान ने एक बड़ी बात कही दो दिन पहले, आप शायद उस कार्यक्रम में गए भी थे, आप बता रहे थे मुझसे कि उन्होंने ये कह दिया कि बिहार में लोकसभा चुनाव के साथ विधानसभा चुनाव हो सकते हैं।
जी जी।
ये ये कहाँ से कौड़ी लेके आए हैं चिराग पासवान दूर की?
चिराग पासवान के पीसी के दो बड़े का थे और मैं भी जब पीसी में पहुंचा तो चौंक गया क्योंकि उन्होंने कहा कि विधानसभा लोकसभा चुनाव साथ में हो सकते हैं और इसलिए हम संकल्प यात्रा आज शुरू कर रहे हैं और झंडी मैं दिखा रहा हूं और मैंने वो ट्वीट भी किया था झंडी दिखाते हुए वाला वो वीडियो जो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं कुछ पल के लिए हैरान हो गया कि कैसे कह रहे हैं, लेकिन कल जब राधाचरण सेठ का अरेस्ट हुआ और मुझे लगा कि ऐसे नहीं है, कुछ इंफॉर्मेशन कुछ इनके पास चीजें होंगी तभी कह रहे हैं।
हम्म।
और इन्होंने बड़ी रोचक बात की कि आप आप कल्पना कीजिए कि इस देश का मीडिया सिर्फ नीतीश जी पीएम के साथ खड़े हो जाते और मिल लेते हैं तो ये चर्चा करने लग रहा है कि ये पलट जाएंगे। इससे इनकी विश्वसनीयता कहां से कहां चली गई है, इस पे आप गौर कीजिए। और हर सर आप एक सीजन पत्रकार हैं, मैं चिराग पासवान के ग्रोथ को जो है ना स्टेजेस में देख रहा हूं आजकल। हर बार ये मुझे सरप्राइज कर देते हैं कि ये आदमी धीरे धीरे जिस प्रकार से मैच्योर हो रहा है, और अभी बिहार में किसी राजनीतिक दल ने तैयारियां नहीं शुरू की है, इनफैक्ट BJP ने भी नहीं, और इनके प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी जी को इन्होंने भेज दिया। मैंने इनसे बड़ा स्पेसिफिक क्वेश्चन,
तो क्या ये क्या है इस इस यात्रा का क्या उद्देश्य है इनका? वही मतलब लोकसभा चुनाव के मद्देनजर है, क्या है, किस तरह से क्या कर
इन्होंने बोला है कि लोकसभा की 40 की 40 सीटों पे मैं NDA के हर एक कैंडिडेट का पर्सनली समर्थन करूंगा, चाहे वो किसी भी दल से हो। तो इन्होंने एक साथ में चाचा भतीजा वाला एंगल समाप्त किया। एक और क्वेश्चन आया था कि आपके और चाचा के बीच विवाद है, ये जदयू वाले बोल रहे हैं कि आपका सीट शेयरिंग नहीं होगा। तो उन्होंने बोला कि जब जदयू का, आरजेडी का और कांग्रेस का सीट शेयरिंग आसानी से हो गया तो आप इस देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और हाँ, उन्होंने यही कहा कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जी पे भरोसा रखिए, मैं आश्वासन दे रहा हूं कि हमारा बहुत पहले सॉर्ट आउट हो गया है।
<laughs> हमारा तो फिर भी घर का मामला है। <laughs>
तो मुझे समझ में आ गया कि ये जो फोटोग्राफ Modi जी के साथ, Amit Shah जी के साथ आई थी, वो वो सॉर्ट आउट होने के बाद सारी चीजें थी और इस प्रकार से अब काम चल रहा है।
हम्म, हम्म,
और मैंने बड़ा स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा था सर, उसके बारे में बात करूंगा ताकि आप एनालाइज कीजिएगा उस चीज को।
आ, मैंने पूछा कि बिहार में चार दशक से चिराग पासवान जी जाति की राजनीति हो रही है, कभी माई समीकरण की राजनीति हुई, कभी लवकुश समीकरण की राजनीति हुई, और जिसका परिणाम ये रहा कि जातियों में बटा बिहार एक जाति दूसरे जाति से उसके प्रति नफरत का भाव लेकर के आया। आप कर रहे हैं इंक्लूसिव पॉलिटिक्स, आपके अध्यक्ष ही आप आप जो है, आप स्वयं दलित हैं, आपका अध्यक्ष जो है वो ब्राह्मण है, आप सर्व सभी धर्म को सभी जाति को एक साथ लेके चलना पसंद करते हैं, तो क्या बिहार में जो 40 साल से नफरत का भाव पैदा किया गया आप उसको जीत पाएंगे? बंदा मुस्कुरा के बोल रहे कि आप इस, बिहार के युवाओं पे भरोसा रखिए, जहां इस लेवल पे मास लेवल पे क्राइम और बेरोजगारी पहुंचा हो, यहाँ के यूथ को जल्दी समझ में आ जाएगा कि वो चालीस दस जो आपने चार दशक की बात की है वो इस स्टेट की जो है लॉ एंड ऑर्डर और हर चीज के कोलैप्स होने का मुख्य कारण है, वो पॉलिटिक्स।
तो खैर चिराग पासवान का तो सही हो गया है मामला, सेटलमेंट सही हो चुका है और मुझे लग रहा है कि उन्हें एडजस्ट करने में किसी को दिक्कत होने वाली है नहीं अब तो। बल्कि NDA के लिए ज्यादा ज्यादा और प्रत्याशियों को बढ़िया तरीके से उतारना, मैनेज करना बहुत समय, क्योंकि अब उनके अलावा उनके पास जेडीयू को भी सीट शेयरिंग में पार्ट नहीं करना है, चाहे तो चिराग पासवान की बढ़ाई भी जा सकती है, किसी और की भी बढ़ाई जा सकती है, घटाई जा सकती है, उसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं। लेकिन इनमें क्या जो इंडी अलायंस वाले हैं, ये अपना तीनों महागठबंधन वाले, कांग्रेस, जेडीयू, आरजेडी, इनमें कुछ अभी सीट शेयरिंग को लेकर कुछ खबरें आ रही हैं क्या?
जी
जैसे तेजस्वी ने कहा है कि कल जो कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हुई है दिल्ली में, कि उसमें सीट शेयरिंग पे चर्चा हुई है, क्या फार्मूला बन रहा है इनका, किस तरीके से लड़ रहे हैं, दस बारह सोलह किस तरह से लड़ रहे हैं?
सर, बिहार में मैंने पहले भी कहा कि महागठबंधन के लिए कहने की बात और है, लेकिन राह जो है बहुत मुश्किल है सर। सिवान के अभी MP का बयान आया कि वो अपनी सीट नहीं छोड़ेंगे, इसका मतलब तो यही हुआ। मैं मैं दो बार पहले भी आपके ऊपर शो का इस शो पे कहा था, और जदयू के MP है, उन्होंने कहा कि नहीं वो तो प्रश्न ही नहीं उठता, मैं तो जीता हुआ हूँ यहाँ तो। और फिर अब अब अगर जीते हुए तो इसका मतलब है कि शहाबुद्दीन की पत्नी जो है, बीवी कहते हैं उर्दू में ना, तो बीवी जो है वो उनको सीट छोड़ना पड़ेगा सिवान से। ये तो पहले ही क्लेश चालू हो गया। मैंने पहले ही बता दिया, किशनगंज के मामले हैं, गोपालगंज का मामला है, मुजफ्फरपुर का मामला है, वहां से एक स्पेसिफिक सहनी है, वो उधर से खड़ा होना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
बड़ा कठिन है, ये कह जरूर रहे हैं। और सत्य तो ये है कि नीतीश कुमार और आरजेडी के बीच कम्युनिकेशन बंद है सर, पिछले 10-12 दिन से। इनफैक्ट जी ट्वेंटी के बाद तो आकर के एक बार भी आपने देखा नहीं होगा। अभी जिस दिन चिराग पासवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वहां जदयू ने कहा कि हम लोकसभा की तैयारी के लिए अपने अपने अलग अलग जिला अध्यक्षों की मीटिंग बुलाई गई थी वहां पे, उसमें भी हमारा लड़का गया हुआ था, तो उसने बोला कि सर मजा नहीं आया।
हम्म।
वो कॉन्फिडेंस जो होता है ना हाव भाव में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते वक्त, वो कहीं लैक कर रहा है, एक अंदर का डर वो दिख रहा है सर।
हम्म। अच्छा, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जैसे खबर ये भी आई कि नीतीश जी ने जो है ग्रुप ट्वेंटी की मीटिंग में जो है मोदी जी से बातचीत की और सैटरडे को मुलाकात हुई और रविवार को जो है जो वित्त आयोग है पंद्रहवा, उसने बिहार के लिए तीन हजार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए जो है उसकी अनुशंसा कर दी है और उसकी पहली किस्त संडे को जारी भी हो गई है उन्नीस सौ बयालीस करोड़ की।
और जी।
और ये भी सुनने में आ रहा है कि साहब नीतीश कुमार ने बड़ा वहां से जब लौटे नीतीश कुमार तो बड़े जोश खरोश से लौटे और मैंने कल रात के शो में भी अपना जिक्र किया कि उन्होंने वहां के ब्लॉक अध्यक्षों की बैठक बुलाई पटना में और ब्लॉक अध्यक्ष की बैठक में नारे लगे हैं कि हमारा प्रधानमंत्री कैसा हो, नीतीश कुमार जैसा हो।
हाँ। हाँ।
तो क्या है ये, प्रधानमंत्री भी बनना चाह रहे हैं और पैसा केंद्र से ले भी रहे हैं, क्या किस तरह का चल रहा है समझ में नहीं आ रहा मामला हमारे तो।
अब देखिए सर, वो जो नारे लगे हमारा प्रधानमंत्री कैसा हो, वैसे नारे मैंने चिराग पासवान की संकल्प यात्रा में सुनी कि, कि हमारा मुख्यमंत्री कैसा हो, चिराग पासवान जैसा हो।
हम्म।
नारे कार्यकर्ता लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप प्रधानमंत्री तो तब बनेंगे ना जब मोदी सरकार को अकेले दो सौ बहत्तर ना आए। एक, एक मैं हाइपोथेटिकल बात कह रहा हूं कि मान लिया narendra modi को अकेले दो सौ बहत्तर BJP को आती है, और हालांकि मैं मानता हूं कि लोकसभा में ये नंबर अभी BJP के लिए मुझे दिखता है कि आसान है, ऐसा नहीं है कि वो कोई बहुत ज्यादा सेटबैक होने वाला है, या चार पांच कम भी आ जाता है तो भी नीतीश कुमार कैसे पीएम बन सकते हैं सर? BJP को तो हराने के लिए BJP का अकेले आपको डेढ़ सौ पे लाना हो, और डेढ़ सौ तो कोई इस देश का मंदबुद्धि राजनीतिक विश्लेषक भी जब वो मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश को देख के आएगा, असम को देख के आएगा, तो कहेगा कि क्या पागलों जैसी बात हो रही है, महाराष्ट्र में कहाँ स्थिति कैसी है, कर्नाटक में कैसी स्थिति है लोकसभा में, ये कैसे हो पाएगा संभव? ये, ये तो मिलके ही दो सौ के आसपास पहुंच जाता है आंकड़ा, तो कैसे रोकेंगे आप? देखिए, रोकना अलग बात और बातें करना अलग बात। एक बढ़िया मीटिंग चल रही है सर, आप क्यों उसमें डि-, डिटेल में जा रहे हैं? बढ़िया मीटिंग चल रही है, मस्त, अ, खाना पीना हो रहा है, दिल्ली में भी हुआ, वहां ममता बनर्जी नहीं आई, तो ये सब तो हम जानते हैं कि क्या चल रहा है। अ, दूल्हा जो है लालू यादव ने घोषित कर ही दिया है कि कौन है, और उनकी सांसदी भी बच गई है। तो नीतीश कुमार तो अब ये है कि क्या ये तो कहीं नहीं हो रहा है कि देखो आप आठ दो दस दो हमें मंजूर है, हम सबको लेके चल लेंगे, हम देख लेंगे, कहीं वो भी तो ना हो जाए एकदम चुनाव से पहले, जिसको, जिसके संदर्भ में चिराग पासवान ने कहा कि आप ये समझिए कि उनकी ये विश्वसनीयता गिर गई है इतनी। तो इजी नहीं है नीतीश कुमार के लिए चीजें, और इसलिए चूंकि BJP ने कंप्लीटली उनको ब्लॉक कर रखा है तो वो ब्लैकमेल नहीं कर पा रहे हैं राजद को।
ये एक बहुत कठिन स्थिति और यही स्थिति किसी भी पार्टी के टूट का कारण होती है। और हर सर, जब आपका लीडर सामने वाले से बार्गेन नहीं कर पाता तो नीचे के जो सांसद और विधायक लोग हैं वो कहते हैं ये हमें क्या टिकट देगा, इसको तो खुद ही पता नहीं कि कितनी विधानसभा में टिकट मिलनी हो रही है। अब यहाँ पे अपना राजनीतिक समय देने का मतलब नहीं है, अपना कैडर संभालो और पलटी मारो, हम भी राजनीति में अलग-अलग जगह पे जा सकते हैं। तो जो स्थिति
हाँ, वो तो हम बात लगातार करते ही रहते हैं कि लोकसभा चुनाव से पहले जो है जेडीयू में एक बड़ी टूट की संभावना है। तो मैंने कई जो राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो कौन सा है वहां पे आपके यहाँ सिन्हा इंस्टीट्यूट क्या है वो पटना में, वहां के मैं किसी का जो कम्युनिस्ट हैं वो उनका भी मैंने देखा था, तो उन्होंने भी इस तरह की आशंकाएं जब बताई थी कि ऐसा संभव है।
जी जी
लेकिन मैं एक और क्वेश्चन थोड़ा सा लोकसभा चुनाव के बारे में पूछना चाहता हूँ, बड़ा हाइपोथेटिकल टाइप का क्वेश्चन है। क्या लालू की फैमिली से कुछ लोग लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे इस बार? मे बी तेजस्वी खुद।
देखिए सर, पहले तो आने वाले एक महीने लालू के परिवार के लिए बड़े क्रूशल हैं। ईडी और सीबीआई दोनों की तेज होने वाली है, तो पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि लालू के परिवार से कितने लोग जेल से बाहर रहेंगे अगले चुनाव तक। अब आते हैं, चूंकि यह हाइपोथेटिकल है इसलिए मैं कह रहा हूं, क्योंकि ये इसकी सब
नहीं, जैसे जैसे मीसा है, मीसा राज्यसभा की मेंबर है, मीसा पहले भी लड़ चुकी है लोकसभा का चुनाव, मीसा भी लड़ सकती।
हाँ, दो बार पाटलिपुत्र हार चुकी है।
हाँ, तो कुछ ना कोई ना कोई तो उतरेगा ऐसा तो मुझे मुझे लगता है कि लालू की फैमिली से चाहे कोई भी हो, किसी भी बेटी को लड़ाएं, दामाद को लड़वाएं, किसी ना किसी को चुनाव तो लड़वाएंगे जरूर, क्योंकि इससे माहौल
मुझे भी ऐसा लगता है कि कि शायद शायद रोहिणी का नंबर आना चाहिए। रोहिणी ने बहुत कुछ उसका इमेज वगैरह बनाया गया था, बाप की बेटी है, लाडली बेटी है, किडनी दिया वगैरह वगैरह।
किडनी दी है। हम्म, हम्म,
और मेरा ये मानना है कि पाटलिपुत्र सीट पे आखिरी बार लालू प्रसाद यादव का परिवार और छपरा वाली सीट पे एक बार जरूर एक बार फिर से प्रयास करेगा। वो क्यों?
हम्म,
ये दोनों उनका गढ़ रहा है सर लोकसभा के दृष्टिकोण से देखें। और पाटलिपुत्र का दो बार छिन जाना जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर तीसरी बार भी वो छिन जाता है और रामकृपाल यादव के पास चला जाता है, इसका मतलब यह है कि लालू जी के कोर एरियाज जहां पे उनका दबदबा रहता था समीकरण का, वो समाप्त हो रहा है।
हम्म,
और ये समाप्त होने का मतलब यह है कि बिहार की राजनीति अब दूसरे दिशा में जा रही है। वैसे मैंने कहा है कि 2025 से बिहार का स्वर्णिम युग शुरू होने वाला है और मेरा ये स्पष्ट रूप से मतलब मैं, मैं देख पा रहा हूं, एक तरफ पीके की जो जर्नी है और एक तरफ चिराग पासवान की, ये दोनों इंक्लूसिव पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
हम्म,
मैं पीके को बहुत लाइक ना करूं, भले ही आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, क्योंकि उनका जो दिख रहा है वो मुझे मोर और लेस केजरीवाल टाइप का मुझे दिख रहा है, किंतु इंक्लूसिव पॉलिटिक्स में जोड़ना तो होता क्या है ना सर कि कुमार विश्वास ने अमेठी में आग बहुत लगाई, लेकिन उस आग को शिफ्ट कराया Modi वेव में स्मृति ईरानी ने।
हम्म,
और ये मेरा स्पष्ट तौर पे मानना है कि अगर राहुल गांधी के अगेंस्ट अमेठी में कुमार विश्वास ने वो कार्यक्रम और ये नहीं किए होते तो इतना नैरो फाइट 2014 में ही नहीं हुआ होता। और वो पहली बार Modi और Amit Shah सेंस कर गए कि यस, राहुल गांधी को हराया जा सकता है। इसी प्रकार से लालू यादव और जदयू कॉम्बिनेशन को चिराग पासवान के साथ BJP मिलकर हरा सकती है, सेंस करने लगी है। इसी वजह से Amit Shah 16 तारीख को आ रहे हैं। और आपको मैं बता दूं सर, इस बैठक में एक बहुत बड़ी बात होने जा रही है। बिहार के कुछ लोकसभा सीट चिन्हित किए जाएंगे जो छह महीने पहले बता दिया जाएगा कि यहां से ये आदमी चुनाव लड़ेगा। जैसे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में विधानसभा के लोगों को बता दिया गया, कई विधानसभा की टिकट अनाउंसमेंट से पहले ही दे दी गई, वहां पे BJP कभी नहीं जीती। वैसी सिचुएशन है, लेकिन यहां पे वो सिचुएशन ऐसा नहीं कि कभी नहीं जीती, वहां पे नैरो मार्जिन हो सकता है, वहां से अभी डाउट समाप्त किया जाए और उन एरियाज पे फोकस किया जाए। पूर्णिया है, कटिहार है, भागलपुर है, अररिया है, मधेपुरा है, इस लिस्ट में सर सुपौल भी है, सुपौल साइड। तो मुझे लगता है कि ये पूरा एरिया जो है कवर करना चाहते हैं, इस वजह से नरे, narendra modi Amit Shah के कोई लूप हॉल या कोई मौका नहीं देना है। और विपक्ष आ, सोच नहीं पा रहा, लेकिन मैं देख पा रहा हूं जो एक्सपेरिमेंट 2014 में Amit Shah ने शुरू किए थे उत्तर प्रदेश को लेकर के, वो एक्सपेरिमेंट सर बिहार में शुरू हो रहा है। अभी अगर लोग चेत जाए तो बात अलग है, लेकिन वो दिख रहा है कि आ, कुछ कुछ चौंकाने वाला बिहार रिजल्ट दे सकता है सर।
तो यानी कि ये माना जाए कि इस बार रोहिणी चुनाव लड़ सकती हैं पाटलिपुत्र से, मे बी चाचा के सामने ही।
मे बी,
हम्म।
मतलब मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि राबड़ी देवी तो मुझे लगता है जरूर लड़ेंगी एक बार फिर से, और एक बार फिर से कोई एक और परिवार का लोग लड़ेगा, इसलिए ये जरूरी है सर, क्योंकि आप अपना कोर एरिया नहीं जाने देना चाहते हैं किसी को। आप देखें, ठीक है आजमगढ़ हार गए, लेकिन फिर मुझे लगता है
पार्टी में पार्टी में माहौल भी बनता है इससे, कार्यकर्ता उत्साहित होता है।
हाँ एग्जैक्टली, तो
हम्म। जैसे जैसे अखिलेश यादव लड़े थे लास्ट टाइम, फिर बाद में इस्तीफा दिया, वो अलग बात है। तो तो इससे होता है थोड़ा सा जोश बढ़ जाता है कि यार ये खुद भी लड़ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि सचमुच में प्रधानमंत्री बन जाए।
हाँ।
<laughs> तो मतदाता इस बात से प्रभावित होता है।
<laughs> तो ये ये सारी चीजें
तो Amit Shah की मीटिंग के बारे में क्या पता चला है, वो किस लिए आ रहे हैं?
हाँ।
सोलह सितंबर को आ रहे हैं, क्या क्या कार्यक्रम है उनका, किस क्या आया है?
बी BJP का फिर यही है कि सर वो पहले वो चिन्हित करेंगे वो एरियाज कौन कौन से हैं जहाँ पे सांसदों को पहले ही लड़ाई लड़ने के लिए कहा जा सकता है कि आप तैयार हो जाइए। और इस कार्यक्रम के अलावे जो है और कोई एक दो सरकारी कार्यक्रम है, मेरे पास उतना इंफॉर्मेशन उसका नहीं लग पाया कि वो कौन सा है। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन भाजपा से लगा है कि वो इसीलिए मीटिंग करने स्पेशली आ रहे हैं कि आप मुझे बताइए कि कौन कौन सा एरिया ऐसा है जहां पे हमारी अलायंस कमजोर पड़ सकती है, जिसको लेकर के अभी हम अनाउंसमेंट करते हैं तो वहां पे छह महीने पहले से जो है वो चुनाव की वो तैयारी शुरू कर दे और एक एक जगह पे वो पहुंच सके, एक्सेस हो सके हमारा हर एक बूथ लेवल पे।
हम्म।
जी
चलिए, अगले हफ्ते के लिए मसाला तैयार है हमारे पास। Amit Shah आ रहे हैं, चिराग पासवान की यात्रा है, सीबीआई और ईडी एक्टिव, प्रो एक्टिव हो चुके हैं बिहार में, तो बहुत कुछ होने जा रहा है।
जी
अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
धन्यवाद सर, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।